मध्य प्रदेश की मंडियों में फसल की आवक स्थिर रहने से सोयाबीन के भाव में तेजी आने लगी है। वहीं मध्य प्रदेश की टॉप सात मंडियाँ मंदसौर, बैतूल, खंडवा, देवास, बदनावर, उज्जैन और रतलाम में इन दिनों सोयाबीन की आवक हो रही है। इन मंडियों में औसत कीमत इक्यावन सौ उनचास रुपये प्रति क्विंटल रही और अधिकतम चौवन सौ अड़सठ रुपये प्रति क्विंटल, जबकि न्यूनतम कीमत उनतालीस सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिली। सरकार द्वारा सोयाबीन के लिए वर्ष 2022-23 का न्यूनतम समर्थन मूल्य तैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल है, जो पिछले वर्ष की तुलना में साढ़े तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल अधिक है। कुल मिलाकर मंडियों में सीमित आवक के कारण कीमतें MSP से ऊपर बनी हुई हैं, परंतु पिछले वर्ष की तुलना में कीमतें कम प्रतीत होती हैं, क्योंकि गत वर्ष इसी सप्ताह सोयाबीन की आवक चालू वर्ष के स्तर से भी कम थी। पिछले साल इस सप्ताह औसत कीमत लगभग सात हजार नौ सौ अड़तालीस रुपये प्रति क्विंटल तो न्यूनतम कीमत तीन हजार सात सौ एक रुपये प्रति क्विंटल थी। दरअसल सामान्य खरीफ मौसम में सोयाबीन की बुआई पूरे मध्य प्रदेश में सात से पंद्रह दिनों के अंतराल में पूरी हो जाती है। मध्य प्रदेश में कहीं कम और कहीं ज्यादा बारिश के कारण इस वर्ष सोयाबीन की फसल तीस दिनों की अवधि में ही बो दी गई थी और इसलिए मंडियों में सोयाबीन की आवक भी इस वर्ष लंबी अवधि तक चलती रहेगी। मध्य प्रदेश में सोयाबीन की बुआई कुल पचास लाख अठारह हजार हेक्टेयर में हुई है, जो पिछले साल की तुलना में लगभग चार लाख हेक्टेयर कम है। मौजूदा खरीफ सीजन में पूरे भारत में कुल सोयाबीन की बुआई लगभग एक सौ बीस लाख सैंतीस हजार हेक्टेयर है। Bureau report, market times TV.